من اللغتين في أكثر الكتب.
Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, ethereum ईटीएफ की ट्रेडिंग की शुरुआत 4 जुलाई एक प्रॉपर डेट आ चुकी है जब ethereum की ईटीएफ की ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई और वही दिन होगा जब हम लोग सोल ईटीएफ की तैयारी को भी एक बड़े लेवल पर देखने जा रहे हैं। ऑलरेडी दो इंस्टीट्यूशंस की तरफ से एसईसी को अप्लाई कर दिया गया है सोल ईटीएफ से रिलेटेड। एंड नेक्स्ट 10 our के अंदर मोर देन 73,000 टोकन जो है solana टोकन वो अनलॉक भी होने जा रहे हैं। आज solana से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट हैं और रिसेंटली मैंने अपने Twitter हैंडल पर आप लोगों के साथ एक बहुत एक्साइटिंग ट्वीट भी शेयर किया है। सोल ईटीएफ अप्रूव होने के बाद और स्पेशली उसकी ट्रेडिंग स्टार्ट होने के बाद सोल जो चेन है उस चेन के कुछ meme coin के अंदर आप लोगों को 50x से लेकर 100x तक का पोटेंशियल देखने को 100% मिलने वाला है। बहुत बार कोशिश की है solana चेन के बहुत सारे प्रोजेक्ट आप लोगों के साथ शेयर करूं जिसमें आप लोगों को इजीली $50 $100 लगाकर एक काफी बड़ा बेनिफिट भी मिले आने वाले बुल रन में। आज इस वीडियो में हम लोग solana चेन के टॉप 3 meme coin के ऊपर बात करने जा रहे हैं, bonk, wif एंड bome के ऊपर। ये तीन प्रोजेक्ट कितना बड़ा मूवमेंट बना सकते हैं, ये तीन प्रोजेक्ट सोल ईटीएफ अप्रूव होने के बाद अपनी मार्केट कैप के अंदर कितना बड़ा एक इंपैक्ट ला सकते हैं, इस वीडियो में आज हम लोग उसकी बात करेंगे। और इसके अलावा जो नेक्स्ट 10 our में मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, 73,000 solana अब टोकन जो है वो अनलॉक होने जा रहे हैं, इससे मार्केट में क्या इंपैक्ट आएगा, स्पेशली सोल ईटीएफ की न्यूज मार्केट में आ चुकी है, ट्रेडिंग के लिए 73,000 टोकन ऑलरेडी अब मार्केट में आने वाले हैं solana के। सो अल्टीमेटली हम लोगों को आने वाले 10 से 12 घंटे में solana पर क्या इंपैक्ट होता दिखेगा, इससे रिलेटेड भी पूरी बात करते हैं। देखिए my friends, solana 141 dollar का इस टाइम पर प्रोजेक्ट चल रहा है और यहां पर आप लोग अब कॉइन मार्केट कैप पर टोकन अनलॉक का एक फीचर भी देख चुके हो। 89% solana जो है वो इस टाइम पर अनलॉक हो चुका है। 10% सप्लाई अभी भी solana की जो बनती है 78 मिलियन solana वो अभी भी लॉक्ड है। लेकिन अगर हम लोग टोकन अनलॉक फीचर में जा रहे हैं तो और solana को चेक कर रहे हैं तो नेक्स्ट 10 आवर 44 मिनट के अंदर 73,374 solana जो है वो अनलॉक किए जाएंगे। It means जिसकी वर्थ अभी की डेट में 10.34 मिलियन डॉलर की होने वाली है। अब ये अनलॉक होने के बाद अल्टीमेटली solana की मार्केट कैप पर एक इंपैक्ट डालेंगे, solana के प्राइस के अंदर भी हम लोगों को एक मूवमेंट देखने को मिल सकती है। बट अल्टीमेटली solana का ईटीएफ जो है वो solana की मार्केट कैप को यहां से मोर देन 5x 10x करने के लिए बिल्कुल रेडी हो रहा है। And right now if I am talking about the Solana chain meme coin, और अगर आप लोग कॉइन मार्केट कैप पर आज की डेट में देखें, meme coin जैसे आप लोगों को काफी टाइम से एक ट्रेंडिंग कैटेगरी दिखाई दे रही है, और इसी meme coin कैटेगरी के अंदर जब हम लोग solana चेन के टॉप 3 meme coin की बात करते हैं तो वहां पर हमारा जो फोकस होता है वो bonk में होता है, बॉम्ब बुक ऑफ मीम में होता है, और इसके साथ साथ हमारा फोकस होता है dogwifhat में, जिसको हम लोग wif बोलते हैं। सो यहां पर हम लोग मीम कैटेगरी को ओपन करने के बाद सबसे पहले चलते हैं dogwifhat में।
टू डॉलर के आसपास का ये प्रोजेक्ट बन चुका है और आज की डेट में टू बिलियन डॉलर इसकी मार्केट कैप है। कॉइन रैंक जो है वो 44 का है। सोल का सबसे top most meme coin market section में अगर आप लोग चलो तो मार्केट सेक्शन के अंदर आप लोगों को बाइनेंस में भी इसकी लिस्टिंग बहुत इजीली दिख पा रही है। बायबिट, क्रैकन मोस्टली सभी एक्सचेंज में लिस्टेड है। अब यहां से हम लोग सोल ईटीएफ अप्रूव होने के बाद जो top most meme coin WIF बनता है, हम लोग इसका एक एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट कैप कितनी जा सकती है। क्या ये पैपे को फ्लिप कर सकता है, क्या ये शिबा को फ्लिप कर सकता है? आने वाले बुल रन में वी आर एक्सपेक्टिंग कि शिबा इनू की market cap more than 17 billion dollar की होनी चाहिए और पैपे की मार्केट कैप 40 बिलियन डॉलर की होनी चाहिए। अब अगर इस केस में विफ टोकन जो solana का टॉप मोस्ट meme coin है पैपे को फ्लिप कर जाता है, it means 25x की ग्रोथ हम लोग इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हैं आज की डेट में विफ टोकन से। रेडियम अगर आप लोग फैंटम पे बाय करके रखना चाहो तो रेडियम और का बेस्ट ऑप्शन बने हुए हैं। इवन अगर आप लोग सेंट्रलाइज एक्सचेंज में जाओ तो सस्टेनेबल अगर आप सेंट्रलाइज एक्सचेंज की बात करो, बायबिट, बाइनेंस जैसी टॉप मोस्ट एक्सचेंज पर ऑलरेडी विफ लिस्टेड है। It means आने वाले टाइम में मोर देन 25x का रिटर्न मेरे हिसाब से हम लोग विफ टोकन में इजीली निकाल पाएंगे। अब यहीं पर अगर हम लोग सेकंड टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट की बात करें bonk solana पर, जैसे जैसे solana में इंप्रूवमेंट आती है, solana का प्राइस के अंदर हम लोगों को एक बढ़ता हुआ मूवमेंट दिखाई देता है, ग्रीन कैंडल दिखाई देता है, वैसे वैसे bonk token की जो लिक्विडिटी है उसके अंदर भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट आते हैं। अब यहां पर अगर आप लोग टोकन अनलॉक फीचर में जाओ तो bonk के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, बट यहां पर अगर आप एलोकेशन की बात करो तो जुलाई 1 में 19 बिलियन bonk जो है वो एलोकेट किए जाएंगे मैक्सिमम सप्लाई का। और यहां पर ही पूरा जुलाई का ग्राफ आपके सामने आ चुका है। It means time to time जो bonk token है वो भी पूरे जुलाई के महीने में पर डे हिसाब से कितने अनलॉक होने जा रहे हैं। It means supply के अंदर एक बड़ा इंपैक्ट आ रहा है। शायद bonk आप लोगों को अभी इस टाइम पर डाउन होता दिखाई दे रहा है, बट अल्टीमेटली 1.5 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप, 56 का रैंक, नो डाउट के bonk भी 30 बिलियन डॉलर की से ज्यादा की मार्केट कैप बना सकता है। It means safely if I am talking about 15x का profit bonk में भी आप लोग इजीली उठा पाओगे। अब यहीं पर solana चेन के टॉप मोस्ट अगर मैं थर्ड meme coin की बात करूं वो बनता है बुक ऑफ मीम बॉम्ब। 97 का इस टाइम पर रैंक है और अगर आप आज की डेट में इसकी मार्केट कैप चेक करो तो, तो सिक्स डबल फाइव, छह सौ पचपन मिलियन डॉलर की बनती है और यहां पर अनलॉकिंग फीचर नहीं है। It means bomb जो है वो पूरा का पूरा ऑलरेडी अनलॉक हो चुका है। अब बॉम्ब के अगर आप लोग मार्केट सेक्शन में चलो तो ऑलरेडी बॉम्ब भी आप लोगों को बाइनेंस पर दिख रहा है, बाइबिट पर दिख रहा है, कुकॉइन पर है, MEXC पर है, गेट डॉट आई पर है, बिटगेट पर भी है। It means कि हम लोगों के पास सेंट्रलाइज एक्सचेंज में बाय करने के बहुत सारे ऑप्शन बन चुके हैं अगर आप लोगों ने अभी तक इसको बाय नहीं किया। अब top most third meme coin, या हो सकता है आने वाले टाइम में आपको कुछ और meme coin पता लगे जो बॉम्ब को भी फ्लिप कर जाए, but ultimately I am expecting कि बॉम्ब की मार्केट कैप भी 10 या 15 बिलियन डॉलर की इजीली बन सकती है सोल ईटीएफ अप्रूव होने के बाद। यानी कि it means हम लोग 10x से लेकर 15x या 20x का profit बॉम्ब से उठा सकते हैं। बट अगर आप लोगों ने मेरी कुछ लास्ट वाली solana की वीडियोस देखी हैं तो मैंने आप लोगों को solana के काफी सारे लो कैप जेम भी बताए हैं और मैं ट्वीट भी टाइम टू टाइम करता रहता हूं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे को Twitter पे ज्वाइन नहीं किया, please do connect with me on Twitter, क्योंकि 656 मिलियन डॉलर, Two billion dollar, two point five billion dollar की मार्केट कैप के प्रोजेक्ट आप लोग फिर भी देख पा रहे हो, but you have to focus under ten million, under hundred million. वो प्रोजेक्ट जो अगर टेन मिलियन डॉलर की मार्केट कैप के प्रोजेक्ट को आप आज बाय करते हो और वो टू हंड्रेड मिलियन का गया, सो हम लोगों को इजीली बहुत बड़ा प्रॉफिट वो देके जाएगा। ओके, या अंडर हंड्रेड मिलियन आप कोई प्रोजेक्ट बाय करते हो और वो प्रोजेक्ट अगर फाइव बिलियन डॉलर या टेन बिलियन डॉलर की मार्केट कैप सोल की ईटीएफ अप्रूव होने के बाद बना गया, तो वो हम लोगों को अल्टीमेटली एक काफी बड़ा प्रॉफिट देगा। That's why I am focus on low cap gem, specially on Solana as well as on base chain. So इस पर्टिकुलर अपडेट्स के लिए do follow me on Crypto Marg as well as on Twitter, and yes, stay connect with me always. Thank you so much for watching this video, and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel. But please keep it in mind you are in the highly volatile market, so please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. Thank you so much.